अस्सलाम वालेकुम। Power BI के इस लेक्चर में हम funnel chart बनाने वाले हैं। फनल तो देखिए ना, कीफ जिससे पानी डालते हैं बोतलों के अंदर, वैसा एक चार्ट बनाने वाले हैं। Let's jump into it. Screen आपके सामने है, मैंने यहाँ पे एक नई रिपोर्ट बना ली है। इसको मैं zero seven underscore funnel chart कह देता हूँ। funnel chart के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे रिपोर्ट के अंदर क्लिक कर दूंगा and from here from visual मैं यहाँ से फनल उठा के क्लिक कर देता हूँ, तो ये मेरे पास फनल आ गई है। एंड आफ्टर that मैं डेटाबेस पे यहाँ पे क्लिक करूंगा, राइट साइड पे टिप्स के डेटा पे मैं काम करने वाला हूँ। मैं डे को उठा के यहाँ पे कैटेगरी में डाल देता हूँ और मैं टिप को उठा के वैल्यूज में डाल देता हूँ। And this is how you can see कि ईच टाइम डे के हिसाब से मेरे पास जो फनल आई है वो किस तरीके से नजर आती है। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, कंट्रोल पे क्लिक करके मैंने, अ, स्क्रॉल अप किया तो ये मेरे पास पूरे का पूरा डेटा आ गया। And this is how you can see कि कौन सा डेटा सबसे ज़्यादा है, कौन सा कम है, कौन उससे कम है, कौन उससे कम है, क्योंकि फनल ब्रॉड से यानी कि ज़्यादा से कम की तरफ आती है। अगर आप डे वाइज नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे इसको रिमूव करें, डे की बजाय आप यहाँ पे सेक्स को कर सकते हैं and here you will see a funnel of two bars. ठीक है, इसी तरीके से अगर आपके पास ज़्यादा डेटा है, फॉर एग्जांपल आपके पास डे के कॉलम के बजाय Uh, you can put another thing, for example like this. हम ट्राई करते हैं कि क्या इसमें न्यूमेरिकल डेटा आ सकता है। तो जैसे मैंने न्यूमेरिकल डेटा डाला, you can see a big funnel. Reason क्या है कि हर एक data point of total bill की बेस पे आपके पास टिप जो है वो आ रही है और ऊपर से नीचे आपके पास टोटल सम ऑफ टिप जो है वो आ रहा है। फॉर एग्जांपल मैंने टोटल बिल यहाँ पे डाला और टोटल बिल ही मैं अगर वैल्यू के अंदर डालूंगा, you will see this kind of funnel, यानी कि ऊपर से नीचे फनल से आप देख सकते हैं कि हाईएस्ट वैल्यू क्या है और लोएस्ट वैल्यू क्या है। This is something kind of similar to the histogram जो हम आने वाले दिनों के अंदर भी बना के देखेंगे, but for now this is a kind of funnel plot. और यूजुअली कैटेगरी के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ डे रखते हैं और टूल टिप के ऊपर आप कुछ भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टूल टिप के ऊपर मैं सेक्स का कॉलम जो है उसे रख देता हूँ। नाउ यू विल सी कि जैसे हम किसी एक पॉइंट पे देखेंगे Saturday Sunday and Thursday Friday, तो इस तरीके से हमारे पास डेटा आ जाएगा। And you will also see a change in the data set like this, और आपके पास अब ये इस तरीके से प्लॉट बन गया। और अगर आप चाहते हैं कि इसी प्लॉट के अंदर कुछ और चीज़ें भी देखना चाहें तो मैं यहाँ पे सेक्स एंड डे को बंद कर देता हूँ और सिर्फ टाइम देखता हूँ। तो नाउ आई कैन सी कि डिनर के टाइम के ऊपर हमारे पास सम ऑफ टोटल बिल जो है वो ज़्यादा है as compare to lunch. Obviously dinner के टाइम पे ज़्यादा होगा। और अगर मैं यहाँ पे डे को ऐड कर दूँ something like this, so I can also see a kind of data जिसके अंदर मेरे पास डे भी है और मेरे पास दूसरा डेटा भी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास डे है और अगर ऊपर जाऊंगा तो मेरे पास दूसरी फनल है। तो here you can see the level in hierarchy, किस तरीके से आप अपने डेटा को देख सकते हैं। And this was a funnel plot. Obviously आप इसे बड़े डेटा पे भी बना सकते हैं, हम वही काम करने वाले हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, यहाँ पे मैं एक नई फनल ऐड करता हूँ, इसको उठा के मैं इस तरीके से यहाँ पे ले आता हूँ। अब इसके अंदर हम डायमंड के डेटा सेट से प्लॉट बनाएंगे। ये डायमंड का डेटा सेट है जो राइट साइड पे आपको नजर आ रहा है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, क्लैरिटी को उठा के कैटेगरी में डाल देता हूँ, तो ये मेरे पास क्लैरिटी आ गई। एंड देन प्राइस को उठा के मैं वैल्यूज में डाल देता हूँ। And now you can see a funnel chart based on the sum of the clarity. और यहाँ पे आप सम की बजाय कुछ और भी वैल्यू देख सकते हैं, अगर आप चाहें सम की बजाय यहाँ पे एवरेज भी कर सकते हैं। So it's totally up to you. ये एवरेज है और दूसरा जो था आपके पास सम था, तो इट्स अप टू यू आपने कौन सी कैलकुलेशन रखनी है। नाउ यू कैन सी के sum of price by clarity, कि क्लैरिटी की बेस पे अगर 100 टोटल है तो उससे नीचे जाते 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 कौन सी कैटेगरी जो है वो सबसे कम है। क्लैरिटी के बजाय अगर मैं चाहूँ तो मैं कलर को भी यहाँ पे लिख सकता हूँ, तो मेरे पास कलर के कॉलम के बाद आप इस तरीके से उसको मैनेज कर सकते हैं। And other thing could be cut, तो मैं कट को भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। And now you can see कि हर आइडियल कट की जो प्राइस है वो ज़्यादा है, प्रीमियम की उससे कम, वेरी गुड की कम, गुड की कम, एंड देन फेयर की बहुत कम। So this is how you can actually see the price of something. तो ये बहुत बड़ा डेटा है, ये 53,000 रोज़ को हमने कुछ, अ, पॉइंट्स के अंदर समा दिया। And this is how you can create a funnel chart. अब इसी funnel chart के ऊपर अगर मैं राइट क्लिक करूं और समराइज करना चाहूँ, I can not do that क्योंकि some of the things are already summarised. I would see कि ये क्यों नहीं समराइज हो रहा। सो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी ट्राई टू डू इट, आप भी इसको समराइज करने की कोशिश करें कि ये आपके पास क्यों नहीं समराइज हो रहा। But on the other side I can actually do something show as table. तो जितना भी डेटा मैंने यहाँ पे शो किया है we can also see that as a table, और वो टेबल आपके पास यहाँ पे इस तरीके से मौजूद है। आप क्या कर सकते हैं, इस टेबल को देख सकते हैं और इस टेबल से भी अपना अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से आपने काम करना है। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया। होपफुली आपको funnel chart की समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ आ गया तो like, share and subscribe this channel, and you know the trick, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। See you in the next one.